हेलो एवरीवन, आप में से काफ़ी को पता होगा कि बादाम को इंग्लिश में आमंड कहते हैं, पर क्या आपको पता है कि तिल को इंग्लिश में क्या कहते हैं? और छुआरे, अंजीर, मखाने, मुनक्का और अलसी को इंग्लिश में क्या कहते हैं? तो आज हम जानेंगे ऐसे ही बहुत सारे dry fruits के नेम, वो भी इंग्लिश में और हिंदी में, और साथ में हम जानेंगे उनके फ़ायदे। तो चलिए बिना कोई देरी किए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो हमारा पहला ड्राई फ्रूट है काजू। काजू को इंग्लिश में कहते हैं कैश्यू या फिर कैश्यू नट्स। कैश्यू नट्स इसके बेनिफिट्स हैं, ये दिल को हेल्दी रखता है और हेयर ग्रोथ मतलब बालों की ग्रोथ और स्किन के लिए भी बहुत अच्छा होता है। ये दांतों में होने वाली बीमारियों को दूर करता है और मसूड़ों को भी मजबूत रखता है। ये डाइजेशन के लिए भी बहुत अच्छा होता है, मतलब ये खाने को पचाने के लिए बहुत अच्छा होता है और वेट लॉस में भी हेल्प करता है। कैंसर से दूर रखता है, हमारी मांसपेशियों को भी मजबूत रखता है और इसमें बहुत सारे विटामिन्स होते हैं और हमारी आंखों की रोशनी के लिए भी बहुत अच्छा होता है। ये डायबिटीज से भी बचाता है। आइए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है मिश्री। मिश्री को इंग्लिश में कहते हैं शुगर कैंडी। शुगर कैंडी इसमें जो आर है उस पर हम ज़्यादा स्ट्रेस नहीं देंगे, तो इसे हम बोलेंगे शुगर कैंडी। इसके बेनिफिट्स हैं relieves cough and sore throat, मतलब ये खांसी को आराम देता है और गले की खराश से भी बचाता है। गुड फॉर इमीडिएट डाइजेशन, मतलब ये डाइजेशन में हेल्प करता है, मतलब खाने को पचाने में मदद करता है। हेल्प्स बूस्ट हीमोग्लोबिन लेवल्स, मतलब खून की मात्रा को बढ़ाता है। Acts as an energy booster, मतलब हमारे शरीर को एनर्जी देता है। नेक्स्ट है चिरौंजी। चिरौंजी को इंग्लिश में कहते हैं कडपनट। कडपनट इसके बेनिफिट्स हैं, ये सांस से रिलेटेड बीमारियों को दूर करता है, स्किन के लिए अच्छा होता है, हमारे मुंह में कई बार अल्सर्स हो जाते हैं तो उससे बचाता है, उसको दूर करता है। कई बार शरीर पर सूजन या फिर लाल धब्बे हो जाते हैं तो उसको भी दूर करता है। जख्म को जल्दी सुखाने में हेल्प करता है, डायबिटीज को मैनेज करता है। ये न्यू मदर्स मतलब कि डिलीवरी के बाद फीमेल्स के लिए बहुत अच्छा होता है। नेक्स्ट है अंजीर। अंजीर को इंग्लिश में कहते हैं ड्राइड फिग। ड्राइड फिग इसके बेनिफिट्स हैं, इसको काफ़ी टाइम के लिए हम स्टोर कर सकते हैं, मतलब ये जल्दी ख़राब नहीं होता। डायबिटीज़ से बचाता है, एब्डोमिनल और कॉलन कैंसर को दूर करता है, उससे बचाता है हमें, और बैड कोलेस्ट्रॉल को भी कम करता है। नेक्स्ट है मखाने। मखाना को इंग्लिश में कहते हैं फॉक्स नट। फॉक्स नट इसको पफ्ड लोटस सीड भी कहा जाता है। इसके बेनिफिट्स हैं, ये बढ़ती हुई उम्र की परेशानियों से बचाव करता है, वेट लॉस में भी हेल्प करता है। इंसोमिया मतलब कम नींद आती है या फिर अच्छे से नींद नहीं आ पाती है तो उसको भी दूर करता है। हेल्दी प्रोटीन इसमें बहुत होते हैं और हार्ट के लिए बहुत अच्छा होता है और हमें डायबिटीज से भी बचाता है। नेक्स्ट है अखरोट। अखरोट को इंग्लिश में कहते हैं वॉलनट। वॉलनट। इसके बेनिफिट्स हैं, ये हार्ट के फंक्शन को इम्प्रूव करता है, मतलब हमारे दिल के लिए बहुत अच्छा होता है। मेटाबॉलिज्म को इम्प्रूव करता है, मतलब जब हम खाना खाते हैं और उससे जो एनर्जी बनती है, मतलब ये जो प्रोसेस है उसको इम्प्रूव करता है। कैंसर से बचाता है, हमारी स्किन को अच्छा करता है, हमारे बॉडी वेट को मेंटेन करता है, हमारी हड्डियों के लिए बहुत अच्छा होता है और डायबिटीज़ को कंट्रोल करता है। लाल धब्बे आ जाते हैं या फिर सूजन आ जाती है तो उसको कम करता है और हमारे मूड को भी अच्छा करता है। आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। नेक्स्ट है तिल। तिल को इंग्लिश में कहते हैं सेसम सीड। सेसमे सीड। इसके बेनिफिट्स हैं, ये डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा होता है, हमारे हार्ट के लिए भी अच्छा होता है, इन्फ्लामेशन को कम करता है और जिनका ब्लड प्रेशर हाई रहता है उसको कम करता है, रेडिएशंस वगैरह से बचाता है, हमारा मेटाबॉलिक फंक्शन मतलब जो खाना पचाने की जो प्रक्रिया होती है उसको सही रखता है, हमारी हड्डियों के लिए अच्छा होता है, कैंसर से बचाता है और हमारे बालों और स्किन के लिए भी बहुत अच्छा होता है। नेक्स्ट है नारियल। नारियल को इंग्लिश में कहते हैं कोकोनट। कोकोनट। इसके बेनिफिट्स हैं, ये थायराइड फंक्शन को रेगुलेट करता है, हमारे दिमाग के लिए बहुत अच्छा होता है, बॉडी मास को मेंटेन रखता है, इम्यूनिटी सिस्टम को स्टिमुलेट रखता है, मतलब जो हमारे शरीर में बीमारियों से लड़ने की शक्ति होती है उसको बढ़ाता है, हमारे हार्ट को हेल्दी रखता है, डाइजेशन को इम्प्रूव करता है, मतलब जल्दी खाना पचा देता है, हमारे शरीर को बिल्कुल एनर्जाइज रखता है, एनर्जी को बढ़ाता है, स्किन को ग्लोइंग रखता है और फाइबर तो बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए इसे ट्री ऑफ लाइफ भी कहा जाता है। नेक्स्ट है सूखा नारियल या फिर खोपरा। इसको खोपा भी कहा जाता है। तो आपकी लोकल लैंग्वेज में इसको क्या कहते हैं ज़रूर बताएं कमेंट करके। इसे इंग्लिश में कहते हैं ड्राइड कोकोनट। ड्राइड कोकोनट। इसके बेनिफिट्स हैं, ये डायबिटीज़ को कंट्रोल करता है, एब्डोमिनल फैट मतलब पेट का जो फैट होता है उसको दूर करता है, हमारी ओवरऑल हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है, बॉडी को हाइड्रेट रखता है, मतलब पानी की कमी नहीं होने देता और न्यूट्रिशियस और हेल्दी होता है, ब्लड कोलेस्ट्रॉल को सही करता है, कई बार शरीर में जलन होने लगती है या फिर एसिडिटी वगैरह होती है उसको कंट्रोल करता है, हमारे जो स्किन कैंसर है उससे बचाता है।
नेक्स्ट है मूंगफली। मूंगफली को इंग्लिश में कहते हैं पीनट। पीनट, इसको ग्राउंड नट भी कहा जाता है। इसके बेनिफिट्स हैं, ये ब्लड शुगर को रेगुलेट करता है, स्किन के लिए अच्छा होता है, हमारी हड्डियों के लिए बहुत अच्छा होता है और एनर्जी देता है शरीर को। फर्टिलिटी के लिए अच्छा होता है, मतलब जिन फीमेल्स को प्रेगनेंसी में प्रॉब्लम आती है उनके लिए बहुत अच्छा होता है और शरीर को स्टमक कैंसर से बचाता है। इसमें कार्ब्स नहीं होते, विटामिन और मिनरल्स बहुत ज़्यादा होते हैं और डिप्रेशन से हमें बचाता है, कोलेस्ट्रॉल से बचाता है और पेट का जो कैंसर है उससे भी बचाता है। नेक्स्ट है पिस्ता। पिस्ता को इंग्लिश में कहते हैं पिस्टैशियो। पिस्टैशियो। इसके बेनिफिट्स हैं, ये वेट लॉस में हेल्प करता है, स्किन को हेल्दी रखता है, एनीमिया मतलब जो खून की कमी होती है उससे बचाता है, डायबिटीज़ को कंट्रोल रखता है, डाइटरी फाइबर का बहुत अच्छा सोर्स है, कोलेस्ट्रॉल को दूर करता है और हार्ट को अच्छा रखता है। नेक्स्ट है खजूर। खजूर को इंग्लिश में कहते हैं डेट। डेट। इसके बेनिफिट्स हैं, ये शरीर को ज़्यादा टाइम तक जवान रखने के लिए हेल्प करता है, मतलब शरीर को जो है एनर्जाइज रखता है, अच्छा रखता है, वेट लॉस में हेल्प करता है, एंटी डिप्रेसेंट होता है और हार्ट के लिए भी बहुत अच्छा होता है। एंटी एजिंग बेनिफिट्स होते हैं, मतलब जो बढ़ती हुई उम्र की जो परेशानियां होती हैं उनको कम करता है, हेयर लॉस को कम करता है और जो न्यू मदर्स हैं मतलब डिलीवरी के बाद फीमेल्स के लिए बहुत अच्छा होता है। नेक्स्ट है केसर। केसर को इंग्लिश में कहते हैं सैफरन। सैफरन। इसके बेनिफिट्स हैं, ये कैंसर से लड़ता है, हमारी आईसाइट को अच्छा करता है, मतलब आंखों की जो रोशनी है उसको बढ़ाता है, हमारे दिमाग के लिए बहुत अच्छा होता है, डाइजेशन में हेल्प करता है, मतलब खाना जल्दी पचा देता है, आर्थराइटिस मतलब जिनको गठिया की प्रॉब्लम होती है उनके लिए बहुत अच्छा होता है, इंसोमिया मतलब जिनको नींद की परेशानी होती है, नींद कम आती है या फिर अच्छे से नींद नहीं आ पाती है तो उनको बहुत हेल्प करता है, अस्थमा के पेशेंट्स के लिए बहुत अच्छा होता है और जख्म को जल्दी ठीक होने में भी हेल्प करता है। प्रेगनेंसी के दौरान इसका यूज़ अच्छा माना जाता है। नेक्स्ट है मुनक्का। मुनक्का को इंग्लिश में कहते हैं करंट। करंट। इसके बेनिफिट्स हैं, ये नेचुरल लैक्सेटिव होता है, मतलब पेट को सही तरीके से साफ कर देता है। जिनको कॉन्स्टिपेशन मतलब कब्ज़ की प्रॉब्लम रहती है वो उनके लिए बहुत अच्छा होता है। एनीमिया के लिए अच्छा है, मतलब खून की जिनके में कमी होती है उनको बेनिफिट करते हैं, खून बनाता है। दांत से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स हैं उनको दूर करता है। स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है, जिनको अच्छे से नींद नहीं आ पाती उनको बहुत फायदा करता है। पेट में एसिडिटी या फिर ब्लोटिंग होती है उसके लिए भी बहुत बेनिफिशियल है। एंटीऑक्सीडेंट है, इनफर्टिलिटी को भी ट्रीट करता है, मतलब जिनको प्रेगनेंसी में प्रॉब्लम आती है तो उनके लिए बहुत अच्छा है।
हेयर के लिए हमारे बहुत अच्छा है और कोलेस्ट्रॉल लेवल को रेगुलेट रखता है। नेक्स्ट है छुआरे। छुआरे को इंग्लिश में कहते हैं ड्राइड डेट। ड्राइड डेट। इसके बेनिफिट्स हैं, सबसे पहले ये ओवरऑल हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है। आयरन इसमें काफ़ी होता है, कैल्शियम काफ़ी मात्रा में होता है, हमारी स्किन को हेल्दी रखता है, एंटीऑक्सीडेंट होता है, हमारी जो मांसपेशियां हैं उनको मजबूत करता है, शरीर को एनर्जी देता है। इसके अलावा हमारे बालों की जड़ों के लिए बहुत अच्छा होता है, उनको नरिश करता है। नेक्स्ट है अलसी। अलसी को इंग्लिश में कहते हैं फ्लैक्स सीड। फ्लैक्स सीड। इसके बेनिफिट्स हैं, इसमें काफ़ी मात्रा में फाइबर होता है, कार्ब्स लो होते हैं, वेट लॉस को प्रमोट करता है, ग्लूटेन फ्री होता है, डाइजेस्टिव सिस्टम अच्छा करता है, मतलब जल्दी खाना पचाता है, हमारी स्किन के लिए, हेयर के लिए बहुत ही अच्छा होता है और कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करता है, एंटीऑक्सीडेंट होता है और कैंसर से भी बचाता है। नेक्स्ट है सौंफ। सौंफ भी ड्राई फ्रूट की कैटेगरी में ही आती है। इसको कहते हैं फेनल। फेनल इसको एनिस भी कहा जा सकता है। इसके बेनिफिट्स हैं, ये खून की कमी को दूर करती हैं, एसिडिटी वगैरह से बचाती हैं और डाइजेशन में भी हेल्प करती हैं, मतलब जल्दी खाना पचा देती हैं। पोटेशियम का बहुत अच्छा सोर्स है, कोलेस्ट्रॉल लेवल को भी कम करती हैं और जो मदर बच्चों को फीड कराती हैं उनके लिए भी बहुत अच्छा होता है। नेक्स्ट है सुपारी। सुपारी को इंग्लिश में कहते हैं बीटल नट। बीटल नट ये साउथ एशियन का एक पेड़ होता है जिसके फल को लोग चबाना पसंद करते हैं। आपने अक्सर देखा होगा कि जो हमारे बड़े बुजुर्ग हैं उनको सुपारी चबाना बहुत अच्छा लगता है, पर क्या आप जानते हैं इसके बहुत सारे फायदे होते हैं? आइए जानते हैं। ये हमारे मुंह में जो कैविटी हो जाती है दांतों में या फिर बैड ब्रेथ होती है, बदबू होती है, उसको दूर करता है, हमारे गम्स को मजबूत करता है, दांतों में जो दाग धब्बे होते हैं उनको दूर करता है, डायरिया से बचाता है, हमारे जो काम करने की जो शक्ति होती है, कंसंट्रेशन कई बार नहीं हो पाता, उसमें बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो देखा आपने इस सुपारी के कितने सारे फायदे हैं। नेक्स्ट है शाह बलूत। इसको इंग्लिश में कहते हैं चेस्टनट। चेस्टनट। इसके बेनिफिट्स हैं, ये डायबिटीज़ से बचाता है, इसमें बहुत सारे मिनरल्स होते हैं, बोन डेंसिटी को बढ़ाता है, मतलब हमारी हड्डियों को मजबूत रखता है, उनके लिए अच्छा होता है, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल रखता है, रेड ब्लड सेल्स को बढ़ाता है जो हमारे शरीर के लिए बहुत ज़रूरी होता है, बीमारियों से लड़ने की जो शक्ति होती है उसको बढ़ाता है, डाइजेशन में हेल्प करता है, हमारे हार्ट के लिए बहुत अच्छा होता है और स्कर्वी रोग से बचाता है। नेक्स्ट है चिलगोजा। इसको इंग्लिश में कहते हैं पाइन नट। पाइन नट। इसके बेनिफिट्स हैं, इसमें काफ़ी मात्रा में जिंक होता है, आयरन होता है, मैग्नीशियम होता है, जिसकी वजह से ये बहुत ही ज़्यादा हमारे शरीर के वो बेनिफिट करता है, बहुत ज़्यादा फ़ायदा देता है, स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है और मोस्ट इम्पॉर्टेंट ये हमारे शरीर को वायरस अटैक से बचाता है और कैंसर से भी बचाता है, हमारे हार्ट के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है और डायबिटीज़ से भी बचाता है। नेक्स्ट है खरबूजे के बीज। जी हाँ, खरबूजे के बीज भी ड्राई फ्रूट की कैटेगरी में ही आते हैं। इन्हें इंग्लिश में कहते हैं कैंटलोप सीड। कैंटलोप सीड इन्हें मस्क मेलन सीड भी कहा जा सकता है। इनके बेनिफिट हैं, ये वेट लॉस में हेल्प करते हैं, स्किन को हेल्दी रखते हैं, किडनी स्टोन की प्रॉब्लम जिन्हें होती है उसको बहुत ज़्यादा फ़ायदा करते हैं, हमारे शरीर में जो बीमारियों से लड़ने की शक्ति होती है उसे बढ़ाते हैं, हमारे हेयर्स को ब्यूटीफुल रखते हैं, आईसाइट को अच्छा करते हैं, मतलब हमारी आँखों की रोशनी को बढ़ाते हैं, पीरियड्स के दौरान जो क्रैम्प्स होते हैं उनको कम करता है। न्यूट्रिशन वैल्यू बहुत ज़्यादा है इसकी और प्रेग्नेंट लेडीज़ के लिए तो बहुत ही अच्छा होता है। नेक्स्ट है खसखस या फिर पोस्त। इसे पोस्ता भी कहा जाता है। इसको इंग्लिश में कहते हैं पॉपी सीड। पॉपी सीड इसके बेनिफिट्स हैं, कई बार किसी बीमारी से या फिर चोट की वजह से शरीर पर सूजन और लाली आ जाती है तो उसको बहुत जल्दी ठीक करता है और दर्द में भी बहुत फ़ायदा देता है। हार्ट के लिए बहुत अच्छा होता है, डाइजेशन में हेल्प करता है, जिनको नींद सही से नहीं आ पाती उनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है और शरीर में बीमारियों से लड़ने की शक्ति को बढ़ाता है और किडनी स्टोन को दूर करता है। और कुछ लोग जिनको सांस की प्रॉब्लम होती है उनके लिए भी बहुत अच्छा होता है। नेक्स्ट है कद्दू के बीज। कद्दू के बीज को इंग्लिश में कहते हैं पंपकिन सीड्स। पंपकिन सीड्स इसके बेनिफिट्स हैं, ये काफ़ी अच्छा एंटीऑक्सीडेंट है, जिनको गठिया की प्रॉब्लम होती है या फिर शरीर पर सूजन लाली वगैरह आती है उसको दूर करता है, मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करता है, मतलब जब हम खाना खाते हैं तो उससे जो एनर्जी बनती है, ये जो प्रोसेस होता है उसको काफ़ी फास्ट करता है ये, और ब्लड प्रेशर को लो करता है, किडनी स्टोन से बचाता है, बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करता है और जिनको सही से नींद नहीं आ पाती है उसके लिए भी हेल्प करता है। नेक्स्ट है तरबूज के बीज। तरबूज के बीज को इंग्लिश में कहते हैं वाटरमेलन सीड्स। वाटरमेलन सीड्स, इसमें जो आर है उस पर आप ज़्यादा स्ट्रेस नहीं देंगे तो आप इसे बोलेंगे वाटरमेलन सीड। इसके बेनिफिट्स हैं, इसमें काफ़ी ज़्यादा मात्रा में प्रोटीन होता है, विटामिन्स होते हैं, मिनरल्स होते हैं, तो इसी वजह से ये ब्लड प्रेशर को रेगुलेट करता है, शरीर को एनर्जाइज रखता है, मतलब काफ़ी एनर्जी देता है और हमारी स्किन को हेल्दी और ग्लोइंग रखता है। नेक्स्ट है अरारोट। अरारोट को इंग्लिश में कहते हैं एरारोट।
एरो रूट, इसे रूट इसलिए कहा गया है क्योंकि ये रूट फॉर्म में ही होता है, बट इसका जो यूज़ होता है वो ज़्यादातर पाउडर फॉर्म में किया जाता है। इसके बेनिफिट्स हैं, it helps in reducing digestive problems, मतलब पाचन संबंधी समस्याओं को कम करने में ये सहायक माना जाता है। Its starch content may promote weight loss, treat diarrhoea and stimulate your immune system. इसमें पाया जाने वाला स्टार्च वजन घटाने को बढ़ावा दे सकता है और दस्त का इलाज कर सकता है और आपके रोगों के लड़ने की शक्ति को बढ़ाता है। नेक्स्ट है सूखी खुबानी। इसको जर्दालू भी कहा जाता है। इसे इंग्लिश में कहते हैं ड्राइड एप्रिकॉट। ड्राइड एप्रिकॉट। इसके बेनिफिट्स हैं, ये कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, हमारी हड्डियों को मजबूत करता है, हार्ट को बहुत हेल्दी रखता है और वेट लॉस में भी हेल्प करता है, हमारी आंखों की रोशनी को बढ़ाता है, स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है और हमारे शरीर के जो सेल्स होते हैं उनको डैमेज होने से बचाता है और खून को बढ़ाता है। तो देखा आपने इन dry fruits के हमें कितने सारे बेनिफिट्स हैं। I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो ज़रूर लाइक और शेयर करें, साथ में बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे।